वाक्यान्वयात्, वाक्य कहते हैं सेंटेंस, पैसेज, अन्वय कहते हैं जो उनके बीच में कनेक्शन होता है, जो कोरिलेशनशिप है। वाक्यों के कोरिलेशन के कारण से तो क्या हुआ? कोरिलेशन के कारण से ऐतरेय उपनिषद का जो पहला मंत्र है उसमें कुछ डाउट क्रिएट होता है, और वो है आत्मा व इदमेक एवाग्र आसिन्नान्यत् किंचन मिषत् स ईक्षत लोकान्नो सृजायते। सृष्टि के आरंभ में, in the beginning of the creation, आत्मा अकेला था, न अन्यत किंचन मिषत, और कुछ भी एक्टिव नहीं था। नहीं था नहीं कहा, मिषत, कोई एक्टिव नहीं था, कोई मोशन में नहीं था। स ईक्षत, और उस आत्मा ने सोचा, लोकान्नुसृजा इति, मैं संसार को बनाऊं। और अगला है स इमान लोकान असृजत, then उसके बाद उसने इस संसार को या संसार के अलग-अलग चीजों को उसने बनाया। अब यहाँ एक प्रॉब्लम आया, यह आत्मा शब्द का ध्यान रखिए, यहाँ परमात्मा नहीं। जैसे कि पहले हम बार-बार डिस्कशन कर चुके हैं, उपनिषदों में परमात्मा ब्रह्मा शब्द कम यूज होता है। वो ब्रह्म के लिए भी आत्मा शब्द यूज करते हैं, जीवात्मा के लिए भी आत्मा शब्द यूज करते हैं, कभी-कभी प्राण शब्द भी यूज करते हैं। खास करके आत्मा शब्द दोनों के सेंस में यूज होता है, आत-, परमात्मा या जीवात्मा। कैसे समझे? कॉन्टेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है, जो संदर्भ है वो सबसे महत्वपूर्ण है। यहां पर क्या है, क्लियर है, वो सृष्टि से पहले एक आत-, अकेला आत्मा था। इसका अर्थ नहीं कि दूसरे नहीं थे, न किंचन मिश, और कोई एक्टिव नहीं थे। अर्थात उस समय प्रलय अवस्था में, before the creation, it's a state of dissolution. तो डिसोल्यूशन स्टेट में, प्रलय में क्या होता है? प्रकृति होती है कि नहीं होती है? होती है। किस अवस्था में होती है? डॉर्मेंट स्टेज में, उ-, उसमें कोई एक्टिविटीज नहीं होती है, अनमैनिफेस्टेड फॉर्म में होता है। That is called मिशत। जैसे हम, हम जब जगे हुए होते हैं ना, हमारे पलके झपकते हैं, इसको कहते हैं मिशती, मिशत। कोई पलक झपकने वाला नहीं था, मतलब कोई एक्टिविटीज नहीं था, तो केवल ब्रह्म ही ब्रह्म था। बाकी यूनिवर्स जो है वो, वो अनमैनिफेस्टेड फॉर्म में पड़ा हुआ था। डिस्कशन ये नहीं, डिस्कशन है कि आत्मा अकेला था।
तो यहाँ आत्मा शब्द आया ना, ये तो जीवात्मा के बारे में बात हुई, तो आप परमात्मा क्यों कर रहे हो? तो अब कुछ भी हो, आत्मा है। तो जब अपोनेंट ने कहा कि ये आत्मा होनी चाहिए, जीवात्मा परमात्मा नहीं, तो ने उसके लिए कुछ लॉजिक भी दिया। लॉजिक क्या दिया? उसी उसी पैसेज में एक दूसरा मंत्र उसने कोट किया। तो ये ये हम पढ़ रहे थे तैत्तिरीय उपनिषद प्रथम अध्याय एक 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 दो, और उसके आगे जाकर एक तीन ग्यारह एक तीन बारह में ये आता है जो कंफ्यूजन पैदा करता है। जब सृष्टि हो गई, ध्यान से सुनिएगा, जब क्रिएशन हो गया और क्रिएशन में भी धीरे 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 जो लाइफ सब आने लगे, तब ये कहता है सईक्षत, उसने सोचा, उस आत्मा ने, अब आत्मा है परमात्मा है, ये ये अभी अपोनेंट वालों ने क्वेश्चन मार्क लगा रखा है। कथम नु इदम मदृते स्यादिति सईक्षत कतरेण प्रपद्या इति। उसने सोचा मेरे बिना वो कैसे एग्जिस्ट करेगा, कैसे रहेगा, तो मैं क्या करूं, इसके अंदर मैं कैसे घुसूं, एंटर करूं। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने सोचा कान के द्वारा एंटर करूं, नहीं ये ठीक नहीं। उन्होंने आंख के द्वारा एंटर करूं तो उसमें कुछ कमी थी, नाक के द्वारा एंटर करूं उसमें भी कमी थी। तो ऐसे बहुत कुछ है, हमने उसको स्किप किया। और लास्ट में जो था, स एतमेव सीमानं विदर्य एतया द्वारा प्रापद्यत, उसने ये जो जो हमारा ब्रह्मरंध्र है उसी को उसने थोड़ा स्प्लिट करके उसको उसी के द्वारा उसने अंदर घुसा। सईशा विद्रुतिर्नाम, इसीलिए उसका नाम विद्रुति है। बाकी चीजें बाद में समझेंगे। पॉइंट है कि वो आत्मा जिसने सृष्टि को बनाया, सृष्टि से पहले जो अकेला था, सृष्टि को बनाया, सृष्टि बनाते बनाते डेवलप करते करते जब प्लैनेट्स आ गए, प्लैनेट्स में लाइफ आने का हुआ, तो उन्होंने सोचा ये लाइफ के अंदर कैसे जाऊं, इंद्रियों से जाऊं या किससे जाऊं। ये उपनिषद की ऋषि की अपनी स्टाइल है, है ना, एक रेटोरिक वो एक्सप्रेशन है। तो उसने सोचा कि मैं ब्रह्मरंध्र के द्वारा अंदर जाऊं। अच्छा, ये जो ब्रह्मरंध्र की बात करते हैं ना हम, पिछले बार कठोपनिषद में भी बात कर रहे थे, ये ब्रह्मरंध्र में कौन एंटर करता है, कौन इसमें कौन बाहर निकलता है? आत्मा। परमात्मा तो सब जगह एंटर क्या करेगा?
शिष्य ने, अपोनेंट ने इसी को पकड़ लिया, बोले ब्रह्म तो सब जगह है, ये कह रहा है एंटर करेगा शरीर के अंदर, और उसने बिल्कुल डिस्क्रिप्शन दे दिया, कान से घुसूं, नाक से घुसूं, कैसे घुसूं, और उसने फाइनल किया कि मैं ये ब्रह्मरंध्र के थ्रू अंदर जाऊंगा। तो ये ये ब्रह्म कैसे होगा? ये तो आत्मा हो सकता है, जीवात्मा हो सकता है, अगर होना है तो जीवात्मा हो सकता है, तो ये तो आत्मा नहीं हो सकता। इसका मतलब है ब्रह्म नाम की कोई चीज नहीं है, यही जीवात्मा है जो सृष्टि सृष्टि से पहले था, जिसकी बात हो रही है, और वही इसके अंदर घुसा, यही उसकी मीनिंग है। ये है जो जिस पर हमें डिस्कशन करना है। तो Brahma Sutra का सूत्र कहता है वाक्यान्वयात् बिक, ऐसा नहीं है, यहां भी ब्रह्म का ही अर्थ होगा, परमात्मा का, आत्मा का नहीं। क्यों? वाक्य को ठीक से अन्वय करिए। अन्वय का अर्थ होता है उसको कोरिलेट करके देखेंगे तभी समझ में आएगा। जब तक आप इसको कोरिलेट नहीं करेंगे, मतलब सारे सेंटेंसेस को एक साथ नहीं देखेंगे, एक सेंटेंस को आप एक्सक्लूड करके ले जाओगे मॉडर्न मीडिया वालों की तरह, अगला वाक्य हटा दिया, पिछला वाक्य हटा दिया, एक सेंटेंस को लेकर आप चले, तो फिर प्रॉब्लम होगा। वाक्यों का अन्वय, कोरिलेशन बहुत जरूरी है। पिछले वाक्यों का, अगले वाक्यों का, बीच के वाक्यों का मिलाकर देखिए। ऊपर वाक्य में क्या था कि वो आत्मा जिसने सृष्टि से पहले सोचा, वहां जीवात्मा कहां से आएगा? सृष्टि के, अच्छा प्रलय के समय जीवात्मा की क्या दशा होती है? वो भी डॉर्मेंट स्टेज में होते हैं, और अकेला आत्मा थोड़ी ही होती है, जीवात्मा तो ट्रिलियंस में होते, परमात्मा अकेला, सृष्टि थोड़े ही कोई जीवात्मा कर सकता है, परमात्मा कर सकता है। चलो ठीक है, समझ गए। ये जो शरीर के अंदर ब्रह्मरंध्र के अंदर से घुसा, ये क्या है, ये तो समझा दो। आत्मा 24/7 परमात्मा में ही होता है, अब परमात्मा आत्मा में ही होता है। आत्मा जब प्रवेश करता है तो परमात्मा साथ में ही प्रवेश करता है। क्या आत्मा अपनी मर्जी से प्रवेश करता है या कर सकता है किसी शरीर के अंदर? नहीं ना, ये परमात्मा डिसाइड करता है कौन सी आत्मा किस शरीर में जाएगा। कुत्ता बनेगा, बिल्ली बनेगा, इंसान बनेगा, है ना। शरीर के अंदर घुसना तो एक रेटोरिक एक्सप्रेशन है, मतलब एक शरीर को प्राप्त करना।
तो वो तो परमात्मा डिसाइड करता है। आत्मा तीन जगह पर डिपेंडेंसी रखता है, इंडिपेंडेंट नहीं है। पहली चीज, जब प्रलय की अवस्था होती है, आत्मा का कर्म कर्म वगैरह कुछ नहीं काम करता, वो डॉर्मेंट स्टेज में होता है। परमात्मा उसको जिस स्थिति में रखना है रखता है, सबको डॉर्मेंट स्टेज में डाल देता है। आत्मा चाहे तो जग नहीं सकता, कुछ नहीं कर सकता। पहली चीज। दूसरी, जब वो मोक्षावस्था में होता है, जब एनलाइटेंड हो जाता है, तब आत्मा परमात्मा में एंजॉय करता है, तब उसका और कुछ नहीं, बस वो परमात्मा में ही लीन रहता है, एंजॉय करता है, परमात्मा के आनंद को शेयर करता है। तीसरी उसकी जो मजबूरी है, जो उसकी डिपेंडेंसी है, वो है जब आत्मा मरने के बाद या सृष्टि के आरंभ में या मरने के बाद जब नया शरीर में जाता है, वो उस समय भी आत्मा का कोई रोल नहीं होता प्रवेश करने का। परमात्मा आत्मा को प्रवेश कराता है किसी शरीर में। सृष्टि के आरंभ में भी वो आत्मा कौन से शरीर में जाएगा, मरने के बाद भी वो आत्मा कौन से शरीर में जाएगा, ये परमात्मा डिसाइड करता है। आत्मा प्रवेश करता है परमात्मा की सृष्टि में, परमात्मा के द्वारा, परमात्मा के कारण से। तो यहाँ आत्मा एक सिंपल इंस्ट्रूमेंट है जो ब्रह्म के द्वारा प्रेरित होकर के किसी शरीर में प्रवेश करता है। तो ये पूरे के पूरे जो चैप्टर ऑफ क्रिएशन है, इसमें आत्मा का कोई रोल नहीं है। आत्मा मजबूर है, परमात्मा के द्वारा जाता है, इसलिए यहाँ परमात्मा की बात हुई। तो ये तो हुआ ऐतरेय उपनिषद का। इसी तरह बृहदारण्यक उपनिषद में भी, इसमें भी कुछ कंट्रोवर्सी है। याज्ञवल्क्य अपनी पत्नी मैत्रेयी से, स्टोरी बाद में सुनाऊंगा कभी और टाइम में। याज्ञवल्क्य मैत्रेयी के बीच में कन्वर्सेशन हो रहा है, तो याज्ञवल्क्य मैत्री को मैत्रेयी को कहते हैं, कोई किसी से जो प्यार करता है ना, व्यक्ति सिर्फ खुद से ही प्यार करता है। जो खुद से प्यार करता है वो अपने पति से प्यार करता है। वो पत्नी, वो पति से इसीलिए नहीं प्यार करता है कि उसको पति से प्यार है, वो इसीलिए प्यार करता है कि उसको खुद से प्यार है। कोई पत्नी से इसीलिए नहीं प्यार करता है कि उसको पत्नी से प्यार है, इसीलिए करता है कि उसको खुद से प्यार है। कोई बच्चों से इसीलिए नहीं प्यार करता है कि बच्चों से प्यार है, क्योंकि वो खुद से प्यार करता है। इसी तरह उन्होंने पचासों चीजें गिनाया।
और लास्ट में बोला कोई भी व्यक्ति किसी से भी प्यार करता है, वो किसी से नहीं प्यार करता, वो एक्चुअली खुद से प्यार करता है। क्योंकि खुद से प्यार करता है तो जिन चीजों में उसको खुशी मिलती है उन चीजों में उसको वो कहता है मैं प्यार करता हूँ। ये ये संदर्भ है। चलिए उसको देख लेते हैं। यहाँ कंफ्लिक्ट जोन कहाँ पर है, जहां पर ये प्रॉब्लम है। स होवाच नवा अरे पत्युः कामाय पतिः प्रियो भवति। याज्ञवल्क्य ने कहा कोई पति के कारण पति से प्यारा नहीं, पति से प्यार नहीं करता। आत्मनस्तु कामाय पति प्रियो भवति, क्योंकि वो खुद से प्यार करता है या करती है इसीलिए पति प्यारा है। तो बाकी चीजें हमने डट डट दे, दे रखा है, मतलब उन्होंने स्किप कर रखा है क्योंकि वो हमारा टॉपिक नहीं है। नवा अरे सर्वस्य कामाय सर्वं प्रियं भवति, किसी का कोई भी चीज प्यारा नहीं होता है। आत्मनस्तु कामाय सर्वं प्रियं भवति, खुद की फायदे के लिए, खुद की अपने आप को सेटिस्फाई करने के लिए हम दूसरों से प्यार करते। ये तो क्लियर हो गया। आप कहेंगे जी इसमें भी हमें भी समझ में आ गया, इसमें बड़ी बात क्या है, तो ठीक है। कंफ्लिक्ट क्या है? कंफ्लिक्ट अगले सेंटेंस में, आत्मा वा अरे द्रष्टव्य श्रोतव्यो मंतव्यो निदिध्यासितव्यो मैत्रेयी आत्मनो वा अरे दर्शनेन श्रवणेन मत्या विज्ञानेन इदं सर्वं विदितम। तो याज्ञवल्क्य कहते हैं हे मैत्रेयी, उनकी पत्नी का नाम मैत्रेयी है, आत्मा ही सुनने लायक है, ये आत्मा जानने लायक है, सुनने लायक है, देखने लायक है। इसी आत्मा को देखने सुनने जानने से ही सब कुछ जाना जाता है। ये बृहदारण्यक दो चार पांच। पहली वाली पैसेज में तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आप पढ़े लिखे लोग हैं, आप समझ गए कि भाई खुद को प्यार करते हैं और इसीलिए जिसमें हमें अच्छा लग जिस अच्छा लगता है फिर हम उससे प्यार करने लग जाते हैं, ठीक है। तो अच्छा, इस पैसेज में ये आत्मा कौन आत्मा है? जीवात्मा है कि परमात्मा है? जीवात्मा है, क्योंकि हम खुद से प्यार करते हैं, मतलब जीवात्मा से प्यार करते हैं, तभी हम दूसरों से प्यार करते हैं। अच्छा, उसके बाद जो कंक्लूजन, जो कंक्लूड किया याज्ञवल्क्य ने, क्या कहा? आत्मा को ही जानना चाहिए, समझना चाहिए, और आत्मा को जानने पर सारी दुनिया को समझ जाओगे। ये आत्मा कौन सी आत्मा है? सूत्रकार कहते हैं ये जो लास्ट वाली आत्मा है वो परमात्मा है, पहली वाली आत्मा जीवात्मा है। अपोनेंट कहता है ऐसे कैसे, परमात्मा माने या आत्मा माने? जैसे ऐतरेय उपनिषद में स्टोरी अलग थी, है ना, बैकग्राउंड अलग था, पर सेंटेंस में कंफ्यूजन था क्योंकि आत्मा शब्द दोनों जगह आया था।
यहाँ प्लॉट अलग है पर आत्मा शब्द दोनों जगह आया। तो इसके बीच में सूत्र का क्या सूत्र है? वाक्यान्वय। सेंटेंसेस का कोरिलेट करो तो समझ में आएगा आगे पीछे को। आत्मा को जानने से कोई सारा संसार को नहीं जान सकता। जीवात्मा को जानने से ये जो कहा कि सर्वमिदम ज्ञातम भवति, सारा सब दुनिया का हर कुछ जाना जा सकता है, वो नहीं हो सकता। इसका क्या भाव है कि ब्रह्म को जानने से सब कुछ जान लिया जाता है, मतलब जब आप क्रिएटर को ठीक ठीक समझ जाते हो तो उसकी क्रिएशन को भी समझ सम, अपने आप समझ जाओगे। तो क्योंकि क्रिएटर आत्मा है, आत्मा मतलब परमात्मा, तो जिसने क्रिएटर पर आत्मा को मतलब परमात्मा को समझ गया, जो क्रिएशन है उसको अपने आप समझ जाएगा, ज्यादा जानने की जरूरत नहीं। तो अगर आप लास्ट लाइन में जीवात्मा का अर्थ लेंगे तो प्रॉब्लम होगा कि आप सारे संसार को जानेंगे कैसे। तो फिर समन्वय क्या है, हार्मोनी क्या है, कोरिलेशन क्या है? कोरिलेशन है जब आप खुद से, यहाँ आत्मा मतलब खुद से, सेल्फ से प्यार करता है तो वो दूसरों से प्यार करता है। पर जिस दिन तुम्हें इन सब चीजों को छोड़ना होगा, ये जो एक्सटर्नल चीजों में जो तुम्हारा अफेक्शन है, और इसका ये स्टोरी कभी बाद में बताएंगे। वैसे ये सब सुनने के बाद मैत्रेयी को वैराग्य होता है। एक्चुअली ये स्टोरी शुरू होती है, याज्ञवल्क्य ने कहा कि मैं रिटायरमेंट लेना चाहता हूँ, वानप्रस्थ वानप्रस्थ में जाना चाहता हूँ। तो उनकी दो पत्नी थी कि आप दोनों मेरे पास जो भी प्रॉपर्टी है या धन संपत्ति है, आप दोनों उसको बांट के ले लीजिए, या आपको जो करना है करिए, जिसमें आपको खुशी मिले, जिसमें आपको प्यार हो वो आप करिए। तो मैत्रेयी ने सवाल पूछा, ये प्यार क्या होता है? तो याज्ञवल्क्य समझा रहे हैं, प्यार तो ऐसे ही है, खुद से प्यार करता है व्यक्ति, एक्चुअली दूसरों से प्यार नहीं करता। वो दूसरों से सिर्फ उन्हीं लोगों उन्हीं लोगों से या चीजों से प्यार करता है जिससे उसको खुशी मिलती है, क्योंकि वो खुद से प्यार करता है। तो ये बाकी याज्ञवल्क्य के लिए लंबा चौड़ा प्रवचन दिया। मैत्रेयी ये सारा समझने के बाद उसका देखिए क्या रिएक्शन से आप समझ जाओगे कि याज्ञवल्क्य ने क्या समझाया। याज्ञ मैत्रेयी ने कहा तो मुझे इन एक्सटर्नल चीजों में क्या रखा है, मैं भी उसी ब्रह्म की तलाश में निकलूंगी। तो मैत्रेयी भी चल पड़ी ब्रह्म की तलाश में। तो मैत्रेयी ब्रह्म के तलाश में चली, तलाश समझते हैं ना, टू सर्च है ना।
याज्ञवल्क्य के प्रवचन सुन के। और याज्ञवल्क्य क्या उद्देश्य अगर सेल्फ होता तो मैत्रेयी सुप्रीम सेल्फ के पीछे क्यों पड़ गई प्रवचन सुन के? <laughs> तो जब तुम एक्सटर्नल चीजों को छोड़ना चाहते हो तो खुद से भी प्यार करना छोड़ो, अटैचमेंट, प्यार मतलब अटैचमेंट छोड़ो, खुद से अटैचमेंट छोड़ोगे शरीर मन बुद्धि वगैरह से, तो एक्सटर्नल दुनिया से भी छूटेगा। फिर तुम्हें जो at the end of the day तुम्हें वो आत्मा ही जानने लायक है जिसको जानने पर तुम्हें सारी दुनिया जान ली जाए। तो सेकंड आत्मा तो परमात्मा के लिए, पहली आत्मा जीवात्मा के लिए, और ये वाक्य के अन्वय से समझ में आएगा। प्रतिज्ञा सिद्धेर्लिंगमाश्मरथ्यः, इसी बात को थोड़े ज्यादा एम्फेसाइज करने के लिए वो एक दूसरे आचार्य को कोट करते हैं, बादरायण, और उस आचार्य का नाम है आश्मरथ्य। कहते हैं आश्मरथ्य ऋषि का ये ओपिनियन है, ये जो प्रतिज्ञा है, जो प्रोपोजिशन है, वो प्रोपोजिशन, प्रोपोजिशन समझते हैं ना, एक स्टेटमेंट, उस प्रोपोजिशन का इंडिकेटर लिंग होने के कारण से या प्रूफ करने के कारण से यहाँ आत्मा नहीं परमात्मा के अर्थ में यूज हुआ है। ऐतरेय उपनिषद का लेते हैं, सृष्टि से पहले अकेले आत्मा था और कुछ भी एक्टिव सेंस में नहीं था। उसने सोचा कि मैं संसार को बनाऊं और उसने संसार को बनाया, फिर उसके बाद उसने उसके अंदर प्रवेश किया, वो तो बहुत बात की बात है। ये जो चीजें बताई गई है सेंटेंस में, जो स्पीच किया जाता है ना, दो तरह के स्पीचेस होते हैं या कोई बुक लिखता है। पहली स्टाइल होती है कि आप पहले अपना जो जजमेंट है वो पहले दे देते हैं, ठीक है, इसको प्रतिज्ञा कहते हैं। फिर आप इसको जस्टिफाई या एक्सप्लेन करने के लिए पूरा बुक लिखते हैं। दूसरी तरीका है आप स्टेप बाय स्टेप चलते हैं, आप सस्पेंस रखते हैं, सस्पेंस रखते हैं, धीरे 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 उसको ओपन करते करते लास्ट पेज में आप उसको ओपन करते हैं। इसी तरह मूवीज भी आप देखते हैं तो कुछ मूवीज में शुरू में लास्ट को दिखा देता है। कोई व्यक्ति जेल में पड़ा है, सड़ रहा है, तो अपने दूसरे साथी को बता रहा है कि भाई तुम जेल में क्यों हो, तो अपनी स्टोरी सुना रहा है, उसमें पूरी मूवी है। तो स्टेटमेंट पहले आ जाता है, उसको एक्सप्लेन करने के लिए पहले आता है। उसी मूवी को दूसरे ढंग से कोई बनाए तो वो स्टोरी को धीरे धीरे डेवलप करता है, आपको लास्ट तक पता नहीं कि क्या होने वाला, तो लास्ट सीन में होता है कि वो जेल जाता है।
So there are two ways to express आपकी जो स्टेटमेंट है। ये जो स्टेटमेंट है जो आप एक्सप्रेस करते हैं या आपकी जो जजमेंट है उसको प्रतिज्ञा कही जाती है दार्शनिक शास्त्रों में। तो ऋषि ये जिस कॉन्टेक्स्ट में ऐतरेय उपनिषद की डिस्कशन चला है उसकी प्रतिज्ञा वाक्य क्या था, मतलब जो स्टेटमेंट क्या था, वो आत्मा जिसने सृष्टि से पहले जो अकेला था, जिसने संसार को बनाने के लिए सोचा, संसार को बनाया, संसार में ये ये चीजें बनाया, बनाते बनाते ये बनाया, ये बनाया, ये बनाया, फिर लास्ट में आता है वो प्राणी के अंदर प्रवेश, वो आत्मा प्राणी के अंदर प्रवेश किया। तो प्रतिज्ञा जो ओपिनियन है, जजमेंट है, उस वो ही अपने आप में प्रूफ हो जाता है कि आचार्य वो परमात्मा की बात करता है, बाकी चीजें उसको एक्सप्लेन करने के लिए होते हैं। ऐसा आश्मरथ्य ऋषि मानते हैं।
चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो अच्छा लगे लाइक भी जरूर करें।